Hello everyone, welcome to stay update presented by J K Rakhan. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रधानमंत्री special scholarship scheme for Jammu and Kashmir students batch 2020 to 2021 के अंडर। तो फाइनली आपका राउंड टू काउंसलिंग का फ्रेंड्स डिक्लेयर हो चुका है। पिछली वीडियो में हमने अच्छे तरीके से डिस्कस कर लिया था कि जिन कैंडिडेट्स को एलोकेशन हो चुकी है उनको कैसे अपनी सीट कंफर्म करनी है, कैसे अपनी ऑनलाइन एडमिशन कंफर्म करनी है, वो हमने प्रैक्टिकली भी डिस्कस कर दिया था वीडियो के अंडर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्टली फ्रेंड्स दे दूंगा। और हम इस वीडियो में मेनली डिस्कस करने जा रहे हैं जिन कैंडिडेट्स को कोई भी एलोकेशन ना राउंड वन में हुई है और ना ही कोई एलोकेशन राउंड टू में हुई है। इसके पीछे आपके दो कारण हो सकते हैं, या तो आपने अपनी अच्छे तरीके से चॉइसेस फिल अपनी की होंगी, सेकंड आपका कारण हो सकता है आपका जो रैंक है फाइनल मेरिट लिस्ट में शायद वो रैंक जो है वो आपका कट ऑफ में, जो कट ऑफ मेरिट लिस्ट है राउंड टू या फिर राउंड वन की, उसमें फॉल नहीं किया होगा। ये दो ही कारण आपके हो सकते हैं। को अभी तक कॉलेज की कोई एलोकेशन नहीं हुई है। तो अब आपका जो राउंड थ्री है उसके कंडक्ट होने की क्या प्रोबेबिलिटी है और किसके बेसिस पे आपका राउंड थ्री कंडक्ट होगा, वो हम इस वीडियो में अच्छे तरीके से स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। तो राउंड टू जिन कैंडिडेट्स को एलोकेशन हो चुकी है अपनी सीट, मैं उम्मीद करता हूं कि वो कंफर्म कर चुके होंगे, क्योंकि 24 नवंबर 2020 तक ही लास्ट डेट थी सीट को कंफर्म करने के लिए। और जिन कैंडिडेट्स ने सीट को कंफर्म कर दिया है उन सभी कैंडिडेट्स को अपनी ऑनलाइन एडमिशन 13 नवंबर 2020 तक कंफर्म करनी है। यानी कि जो आपने कोर्स अपना सेलेक्ट किया है, जो भी कॉलेज आपने सेलेक्ट किया है, उसके अकॉर्डिंग आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। अगर आपकी एलिजिबिलिटी फुलफिल होती है, कैंडिडेट को कॉलेज एलोकेट हुआ है, उसने 24 तारीख को अपनी सीट कंफर्म कर दी है और उसने 30 तारीख को अपनी ऑनलाइन एडमिशन भी कंफर्म कर दी है, तो वो आपकी सीट लॉक हो जाएगी। जो स्टूडेंट्स अपनी सीट को कंफर्म नहीं करते हैं या फिर सीट कंफर्म करते हैं, अपनी एडमिशन कंफर्म नहीं करते हैं, उन सभी कैंडिडेट्स की सीट कैंसिल हो जाएगी और जो कैंसिल आपकी सीटें रहेंगी उस पर आपकी राउंड थ्री काउंसलिंग दोबारा से कंडक्ट होगा। अगर मैं आपको बताऊं तो पिछले साल जो आपका प्रधानमंत्री special scholarship scheme for Jammu and Kashmir students था, बैच 2029 टू 20 के अंडर आपका राउंड थ्री कंडक्ट हुआ था। और इस बार भी आप प्रोबेबिलिटी लगा सकते हैं कि आपका राउंड थ्री जो काउंसलिंग का है वो आपका कंडक्ट हो सकता है। फाइनल कंफर्मेशन जो है आपकी राउंड थ्री काउंसलिंग की जो आपकी कंडक्ट होगी उसकी कंफर्मेशन आपकी एक दिसंबर 2020 से लेके 5 दिसंबर 2020 तक AICTE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएगी। जो स्टूडेंट्स कॉलेज ज्वाइन नहीं करते हैं, अपनी ऑनलाइन एडमिशन कंफर्म नहीं करते हैं या फिर अपनी सीट कंफर्म नहीं करते हैं, उन सभी कैंडिडेट्स को फिर दोबारा से एक बार चांस मिलेगा। और जिन कैंडिडेट्स को एलोकेशन नहीं हुई है, यानी कि कोई भी कॉलेज नहीं मिला है, वो कैंडिडेट्स फिर पार्टिसिपेट करेंगे राउंड थ्री के लिए। सेम प्रोसेस आपका चलेगा, आपको दोबारा से अपनी चॉइसेस को फिल करना है और जो फैक्टर्स हमने डिस्कस किए हैं उन फैक्टर्स पे आप फोकस करें।
जो हमने फैक्टर्स किए हैं वही डोमेन है। अगर आप उसमें अच्छे तरीके से चीज़ों को समझते हो तो आपको बिल्कुल एलोकेशन हो जाएगी, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को एलोकेशन नहीं हुई है, उनका रैंक भी अच्छा है, वो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, लेकिन उन्होंने काफ़ी सारी गलतियाँ की हैं। आप वीडियो में अच्छे तरीके से चीज़ों को समझें, फिर भी अगर आपकी रिमेनिंग कोई डाउट्स बच जाएंगे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बिल्कुल आपको वहाँ पर विद इन मिनट्स में या फिर विद इन गिवन टाइम में आपकी क्वेरी को रिजॉल्व किया जाएगा। Thank you friends.